हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। और फ्रेंड्स, हम लोग सीख रहे थे यहाँ पे Spring Framework और हम लोगों ने काफ़ी वीडियोस spring की कवर कर ली हैं और बहुत से इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट भी हम लोगों ने कवर कर लिए हैं और काफ़ी चीज़ें हम लोगों ने सीख ली है। फ्रेंड्स, इस वीडियो से हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं spring mvc. जी हाँ फ्रेंड्स, हम लोग इस वीडियो से स्टार्ट करने जा रहे हैं spring mvc और मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है क्योंकि बहुत सारे लोग पूछ रहे थे सर spring कब spring mvc कब स्टार्ट करेंगे, स्प्रिंग बूट कब स्टार्ट करेंगे। तो अब हम लोग spring की हेल्प से वेब पे काम करेंगे। वेब का मतलब अब हम लोग वेबसाइट्स बनाएंगे, वेब एप्लीकेशंस बनाएंगे spring की हेल्प से। और सबसे बढ़िया मॉड्यूल है spring में वेब एप्लीकेशंस को बनाने के लिए spring mvc. जब आप spring mvc पे काम कर लोगे, जब वेब एप्लीकेशंस बनाने लगोगे, चीजें पता चल जाएंगी आपको, बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ MVC पता चल जाएंगे। Then आप स्प्रिंग बूट से रेस्ट एपीआईज वगैरह भी क्रिएट कर सकते हो या spring की हेल्प से नॉर्मली रेस्ट एपीआईज क्रिएट कर सकते हो। बट spring MVC, spring को यूज करने, spring को यूज करते वक्त आप वेब एप्लीकेशन बनाने का ये पहला स्टेप है। That means spring को यूज करके वेब एप्लीकेशन बनाने का spring mvc आपका पहला स्टेप है। उसके बाद आप चीजें एक्सप्लोर करेंगे और हम लोग भी चीजें एक्सप्लोर करेंगे और देखेंगे कैसे हम लोग spring mvc के साथ ORM use कर सकते हैं, spring mvc के साथ हाइबरनेट यूज कर सकते हैं। That means हम वेब एप्लीकेशंस पे कैसे अपने बाकी मॉड्यूल्स यूज कर सकते हैं। तो बहुत सारे लोग पूछ रहे थे, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट मॉड्यूल होने वाला है spring का। तो बिना किसी टाइम को वेस्ट किए हुए चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं spring mvc क्या होता है। और आपको सिर्फ हमारा मोटिवेशन बढ़ाने के लिए, जिससे मैं बाकी spring के मॉड्यूल्स ला लाऊं और इतने आसानी से आपको समझाऊं, आपको सिर्फ वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट करना है। और मैं इस सीरीज में अपना बेस्ट दे रहा हूं और ट्रस्ट मी, ये जो एक्सप्लेनेशन होने वाला है वो यूट्यूब का सबसे बेस्ट एक्सप्लेनेशन होने वाला है। आप एक बार देखिए, ट्रस्ट मी, आपको spring mvc आ जाएगा, आप spring mvc पे काम कर लेने लगोगे, ये मेरी गारंटी है। बस आपको करना क्या है, कंप्लीट वीडियो देखना है स्टार्टिंग टू एंड, फिर जैसा जैसा मैं आपको बता रहा हूँ वो, वो सारी चीजें सीखनी है। उसके बाद खुद से एक बार इंप्लीमेंट करना है, खुद से प्रैक्टिस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इंप्लीमेंट भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इंप्लीमेंटेशन। तो आपको खुद से इंप्लीमेंटेशन करना होगा, बट हाँ कॉन्सेप्ट मैं आपको गारंटी देता हूं हंड्रेड परसेंट चीजें आपको समझ में आएंगी। तो चलिए बिना किसी टाइम को वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं और चलते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे। तो फ्रेंड चलते हैं और स्टार्ट करते हैं अपना spring mvc का ट्यूटोरियल, जिसमें हम लोग काफ़ी चीज़ें सीखने वाले हैं। और सबसे पहले ही बता दूं spring mvc क्या है। Spring MVC बेसिकली spring का एक मॉड्यूल है जिसकी हेल्प से हम लोग वेब एप्लीकेशंस को डेवलप करते हैं। इस चीज़ को अच्छे से समझने के लिए चलिए हम लोग समझते हैं actually what is spring MVC. बिना किसी टाइम को वेस्ट किए हुए, बिना बकवास किए हुए चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं spring mvc क्या है। तो MVC का सबसे पहले हमें यहाँ पे spring तो हम लोग समझ रहे हैं Spring Framework वाला ही यहाँ पे spring है। Spring MVC, MVC का अलग अलग मतलब है। M का मतलब होता है मॉडल, V का मतलब होता है व्यू एंड C का मतलब होता है कंट्रोलर। तो ये जो MVC इसका नाम रखा गया है, ये इसका एक रीजन है क्यों इसका नाम रखा गया है। ये बेसिकली नाम इसीलिए रखा गया है क्योंकि spring MVC जो फ्रेमवर्क है वो फॉलो करता है model view controller design pattern. आप वीडियो में बस बने रहिए, मैं आपको सिखाऊंगा मॉडल व्यू कंट्रोलर क्यों इसका नाम पड़ा हुआ है या मॉडल व्यू कंट्रोलर क्या होता है, इसीलिए इसका नाम मॉडल व्यू कंट्रोलर पड़ा है। बस अभी आपको समझना है M for model, M O D E L, model view and controller, model view and controller. चलते हैं, अब देखते हैं, ध्यान से देखिए। यहाँ पे सबसे पहला ही पॉइंट है, मैं बहुत सारे पॉइंट्स आपके लिए लिख के लाया हूँ, एक एक पॉइंट्स का एक्सप्लेनेशन परफेक्ट तरीके से दूंगा। तो आप देख पाओगे सबसे पहला पॉइंट है spring MVC is a sub framework of Spring framework which is used to build a web application, Java web application. तो बेसिकली सबसे इंपॉर्टेंट मेरा कहना है कि spring mvc क्या है, एक सब फ्रेमवर्क है आपके Spring Framework. तो जो Spring Framework हम लोग सीख रहे थे उसी का ये सब फ्रेमवर्क है, मतलब उसी फ्रेमवर्क के अंदर आता है। तो spring mvc भी एक सब मॉड्यूल है Spring Framework का। That means spring MVC कुछ अलग नहीं है भैया कि दूसरे देश से आ गया या ये फॉरेन से आ गया या कहीं और से आ गया या किसी ने इसको देश निकाला दे दिया, ऐसा कुछ नहीं है। spring MVC Spring Framework का ही एक मॉड्यूल है, Spring Framework का ही एक सब फ्रेमवर्क है जो हमारे लिए काम करेगा मॉडल व्यू कंट्रोलर पे, और हम लोग उसकी हेल्प से वेब एप्लीकेशंस को बना पाएंगे। वेब एप्लीकेशन का मतलब क्या होता है? सिंपल ऐसे एप्लीकेशंस जैसे facebook.com है, google.com है, gmail.com है, ऐसे एप्लीकेशन जो इंटरनेट पे चलेंगे और उसको कोई भी यूज कर सकता है। जैसे फेसबुक है, हम लोग फेसबुक को यूज कर सकते हैं या कोई भी यूज कर सकता है। तो जो फेसबुक है वो बना के होस्ट कर दिया गया, कहाँ पे डिप्लॉय कर दिया है सर्वर पे, जिससे कि सारे लोग उसको यूज कर पाए। तो बेसिकली वेब एप्लीकेशन का मतलब आपको समझ में आ रहा होगा। अगर नहीं समझ में आ रहा तो आप मेरे servlet की सीरीज जाके देखिए, servlet की सीरीज इसकी रिक्वायरमेंट है, then servlet series pre requisite है, तभी आप Spring समझ पाओगे, ठीक है। तो आप servlet की सीरीज में देखिए, वहां पे हम लोग वेब एप्लीकेशन बनाए थे। इवन हम लोग इसी चैनल पे दो तीन वेब एप्लीकेशन बना चुके हैं, ई कॉमर्स वेब एप्लीकेशन बना चुके हैं, साथ ही साथ में टेक ब्लॉग का मैंने एक प्रोजेक्ट बनाया था, वो भी एक वेब एप्लीकेशन है। तो ऐसा करके हम लोग बहुत सारे वेब एप्लीकेशन बना चुके हैं। बट ध्यान से देखिए, spring mvc की हेल्प से भी हम लोग वेब एप्लीकेशन को क्रिएट करते हैं अपने java प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में या फिर Spring को यूज करके। सो, एक पॉइंट तो आपको समझ में आ गया कि बेसिकली Spring Framework एक सब फ्रेमवर्क है, सॉरी spring MVC एक सब फ्रेमवर्क है किसका, आपके Spring Framework का, जो हमारे वेब एप्लीकेशन को डेवलप करने के लिए यूज होगा। तो रेड कलर जो है, मैंने कीवर्ड्स जो सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड्स है मैंने रेड कलर से कर दिया है। अब बात चलते हैं दूसरे पॉइंट पे बढ़ते हैं। तो ध्यान से देखिए, ये जो spring mvc है, it is a build build on the top of servlet API. तो ये जो है बेसिकली ये आपके servlet एपीआई पे ही बना हुआ है, servlet एपीआई को ही यूज करता है इंटरनली, उसी के ऊपर इसको क्रिएट किया गया है। That means internally servlet काम करेगा, बिना servlet के ये mvc नहीं चल पाएगा। तो ये जो mvc है वो spring mvc वो आपके servlet एपीआई के ही ऊपर बनाया गया है। तो अगर आप सोच रहे हो कि बिना servlet के आप काम कर लोगे तो ऐसा नहीं कर पाओगे।
आपको servlet की जरूरत होगी। तो भैया आप servlet कहां से सीखो? servlet की सीरीज की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। मैंने कंप्लीट ए टू जेड जितने भी आपके इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हैं मैंने सारे उसमें समझाए हुए हैं। बस आपको क्या करना है, एक एक करके वीडियोस को देखते जाना है। servlet आप कंप्लीट सीख जाओगे। इवन अगर आपने सारी वीडियोस देख ली तो आप प्रोजेक्ट बनाना भी सीख जाओगे। Then आप फटाक से आ जाओ spring mvc पे और यहाँ पे spring mvc भी सीख लो, जिससे कि आप बड़े बड़े एप्लीकेशंस को भी क्रिएट कर पाओगे। सो आप ये, आपको ये समझना होगा, ये अंदर से फील लानी होगी। क्या फील? कि it is build on the top of servlet API. ये जो spring mvc वो आपके servlet एपीआई के ऊपर ही काम करती है, उसी के ऊपर बनाया गया। अगर servlet नहीं होता तो spring mvc भी नहीं होती। तो बिना servlet के मेरी रिकमेंडेशन तो नहीं है कि आप यूज करो spring mvc. अगर आपको नॉलेज है servlet jsp की, आपने काम किया है, एटलीस्ट कुछ दिन काम किया है, कुछ चीजें सीखी हैं, then आप मूव कर सकते हो spring mvc. तो दो पॉइंट्स I think clear हो गए। spring mvc एक सब फ्रेमवर्क है spring का, जो कि वेब एप्लीकेशन को डेवलप करने के लिए यूज होता है। साथ ही साथ में ये बनाया गया है किसके ऊपर? servlet एपीआई के ऊपर। नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है तीसरा, it follows the model view controller design pattern. तो बेसिकली servlet में यही प्रॉब्लम थी, servlet और jsp में यही प्रॉब्लम थी कि servlet और jsp जो थे वो आपके स्प्रिंग मॉडल, सॉरी जो servlet और jsp थे वो मॉडल व्यू कंट्रोलर वाले डिजाइन पैटर्न को फॉलो नहीं करते थे। ये वो क्या फॉलो करते थे, वो नॉर्मल पैटर्न फॉलो करते थे, हम लोग डायरेक्ट उनमें काम करते थे। बट उस प्रॉब्लम को सॉल्व करके mvc ने क्या हमें प्रोवाइड किया, हमें फीचर ये प्रोवाइड किया कि भैया हम model view controller design pattern directly work कर सकते हैं अपने spring mvc में। तो spring mvc हमें आर्किटेक्चर प्रोवाइड करता है कि भैया हम डायरेक्ट काम करेंगे किसमें, मॉडल व्यू कंट्रोलर। तो ये basically it follows the model view controller design pattern. तो spring MVC by default model view controller design pattern follow करता है। बस आप थोड़ा सा वेट करिए, मैं अभी मॉडल व्यू कंट्रोलर को समझाऊंगा। बस आप ये समझिए कि पहले जो हम लोग servlet और jsp में प्रोजेक्ट्स को बनाते थे या वेब एप्लीकेशंस को जो बनाते थे उसमें मॉडल व्यू कंट्रोलर नहीं फॉलो होता था। बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ती थी हम लोग को कोड को मैनेज करने में। बाद में कोई दिक्कत होती थी तब भी दिक्कत हो जाती थी, क्योंकि मॉडल व्यू कंट्रोलर आपने फॉलो ही नहीं किया है, तो उस केस में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होती थी और इवन बहुत ज्यादा कोड भी आपको करना पड़ता था। तो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करके mvc लेके आया क्या, मॉडल व्यू कंट्रोलर। तो इसी मॉडल व्यू कंट्रोलर से इसका नाम पड़ा हुआ है। इसका देखो यहाँ पे MVC, M for model, view for view, V for view and C for controller. तो यही से इसका नाम उठाया गया है mvc, क्योंकि सबसे स्ट्रॉन्ग पॉइंट यही है, सबसे जानने वाली बात यही है कि spring MVC follow model view controller design pattern. और अभी मैं थोड़ा सा बताऊंगा कि कंट्रोलर एक्चुअली क्या होता है, मॉडल क्या होता है एंड व्यू क्या होता है, और ये डिजाइन पैटर्न एक्चुअली करता क्या है, क्या इसका फायदा है, ठीक है। बट अभी थोड़ा सा अगर मैं समझाना चाहूं तो बेसिकली जो आपके वेब एप्लीकेशन में डेटा होगा उसको हम लोग बोलते हैं मॉडल। तो basically model holds data, view basically presentation layer को कहते हैं जिसको आपको दिखाना है, एंड कंट्रोलर विच कंट्रोल्स कि भैया कंट्रोल हमारा किसके पास जाना है, जैसे servlet, तो servlet रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट करके कंट्रोल, ये क्या करता है, ये उसको कंट्रोल करता है। तो बेसिकली servlet प्ले करता है रोल कंट्रोलर का, व्यू मतलब हमें प्रेजेंटेशन लेयर क्या दिखाना है, एंड मॉडल बेसिकली आपका डेटा होता है। तो तीनों का अलग अलग रोल है। मॉडल, डेटा, व्यू मतलब प्रेजेंटेशन लॉजिक को आप हम लोग ऐसा रिप्रेजेंट कर रहा है, एंड कंट्रोलर मतलब आपके फ्लो को कंट्रोल करने के लिए एक बंदा होता है जिसको हम लोग servlet कहते हैं। तो servlet की हेल्प से हम लोग कंट्रोलर को इंप्लीमेंट करते हैं। तो बेसिकली तीन अलग अलग सेपरेट कर देते हैं कंसर्न को, इसीलिए इसको बोलते हैं मॉडल व्यू कंट्रोलर। अभी मैं आपको ध्यान से दिखाता हूं। एक पॉइंट और समझ लेते हैं कि जो spring mvc फ्रेमवर्क है वो spring mvc फ्रेमवर्क क्योंकि वो सब फ्रेमवर्क है spring का, तो spring कोर की फंक्शनैलिटी को ये इंप्लीमेंट करता है। That means हम लोग spring कोर में जो चीजें सीखी हैं वो इसीलिए सीखी हैं जिससे कि हम लोग उसको आगे चीजें यूज कर पाएं। तो spring कोर में जो आपने इन्वर्जन ऑफ कंट्रोल सीखा, डिपेंडेंसी इंजेक्शन सीखा, ऑटो वायरिंग, ये सारे फीचर सीखे, बहुत सारी चीजें सीखे। अब उस समय ऐसा आ गया है, अब वो मौका आ गया है कि अब हम लोग वो ऑटो वायरिंग, वो dependency injection, construction injection, setter injection, वो सारे इंजेक्शन हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग उसको यूज करेंगे अपने प्रोजेक्ट्स में। किसमें? अपने प्रोजेक्ट में। किसके? spring mvc की हेल्प से जो प्रोजेक्ट बनाएंगे उसमें हम लोग यूज करेंगे spring कोर के फीचर्स को, spring कोर के मॉड्यूल्स, spring कोर की चीजों को। इसीलिए फोर्थ पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट मैंने लिख के रखा है, it implements all the basic feature of core Spring framework like inversion of control, dependency injection and etcetera. बहुत सारे फीचर हैं, इनको इंप्लीमेंट करके रखा है। तो बेसिक जो मुझे सबसे बेस्ट पॉइंट्स लगे थे, चार पॉइंट्स मैंने आपको लिख के यहाँ पे दिए हैं। ये पॉइंट्स गारंटी है spring mvc की डेफिनेशन को फुलफिल करते हैं। हालांकि दो चार पॉइंट या एक दो पॉइंट आप इधर उधर से उठा के और ला सकते हो, बट ये चार पॉइंट अप्रोप्रिएट फिट पड़ते हैं आपके mvc को समझने के लिए। सबसे पहला mvc एक फ्रेमवर्क है जिसकी हेल्प से हम लोग वेब एप्लीकेशन को क्रिएट करते हैं। ये बना हुआ है spring, ये बना हुआ servlet एपीआई के टॉप पे, ये फॉलो करता है model view controller. And last point, हम लोग सारे कोर spring कोर के कॉन्सेप्ट्स को इंप्लीमेंट करेंगे spring mvc में। So I think what is Spring MVC ये आपको समझ में आ गया। अब बहुत लोग दिमाग सोचते हैं यार spring mvc नया चैप्टर है, लेकिन क्यों यूज करना चाहिए जब हमारे पास ऑलरेडी servlet था, jsp था, तो क्यों हमें यूज करना चाहिए spring MVC? Why Spring MVC? तो spring mvc use करने का बहुत इंपॉर्टेंट रीजन है। सबसे पहला रीजन है, देखिए spring mvc तीन चीजों को अलग अलग कर देगा। तीन चीजों को क्या कर देगा? सेपरेट कर देगा। किसको? Model view controller. तो अभी जब हम लोग servlet और jsp में काम करते थे तो बहुत सारी खिचड़ी पक जाती थी। इवन ट्रस्ट मी, अगर आपने बनाया होगा प्रोजेक्ट तो ट्रस्ट मी बहुत सारी खिचड़ी पकेंगी। आप servlet के अंदर ही आप डेटाबेस का काम कर लेते थे, servlet के अंदर आप प्रेजेंटेशन कभी कभी लिया दिखा देते थे, या jsp के अंदर ही आप बहुत सारा काम कर देते थे। तो spring mvc ने फैसिलिटेट किया। spring mvc ने कहा कि भैया आप तीनों चीजों को अलग अलग रखो, किसको? मॉडल को, व्यू को एंड कंट्रोलर। That means अपने डेटा को, प्रेजेंटेशन लेयर को, कंट्रोलर लेयर को, आप तीनों को अलग अलग रखो।
ये हमें फीचर प्रोवाइड करता है mvc। तो इसीलिए ये सबसे ज्यादा पॉपुलर है, क्योंकि तीन चीजें ये ऑटोमेटिक करके देगा। आपको बस तीन जगह मिल जाएंगी, मॉडल में मॉडल लिखो, व्यू में व्यू लिखो, कंट्रोल में कंट्रोल लिखो। इसलिए ये सेपरेट कर देता है तीनों चीजों को, मॉडल व्यू कंट्रोलर को। तो यहाँ पे स्पेलिंग सही कर लीजिएगा, ये मॉडल है, डी है, डी ई एल है, ठीक है, मॉडल डी ई एल, तो वो चीज आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये सेपरेट करता है। सबसे पहला पॉइंट इसे हमें इसलिए यूज करना चाहिए क्योंकि ये सेपरेट कर देता है मॉडल व्यू कंट्रोलर को, ठीक है। कुछ पॉइंट्स और देख लेते हैं। पावरफुल कॉन्फ़िगरेशन, क्योंकि यहाँ पे जो कॉन्फ़िगरेशन हम लोग यूज करने वाले हैं वो सारे spring कोर या spring की कॉन्फ़िगरेशन यूज करने वाले हैं, तो ये बहुत पावरफुल मैकेनिज्म प्रोवाइड करेगा इस कॉन्फ़िगरेशन के लिए। आप एक्सएमएल यूज करो, एनोटेशन यूज करो या java बेस्ड कॉन्फ़िगरेशन यूज करो, that means powerful configuration है spring mvc का। अब ध्यान से देखिए, क्योंकि ये सब फ्रेमवर्क है किसका, spring फ्रेमवर्क का, तो हम लोग spring कोर के फंक्शनैलिटी को भी इसमें यूज करेंगे। तो जितनी भी ऑटो वायरिंग थी, जितने भी आप वहां पे सेटर इंजेक्शन वगैरह यूज करते थे, सारे हम लोग यहाँ पे यूज करेंगे, जिससे कि हमारा एप्लीकेशन क्या होगा, लूजली कपल्ड रहेगा, मतलब ज्यादा टाइट कपलिंग नहीं रहेगी। जब मर्जी तब हम किसी मॉड्यूल को हटा सकते हैं, जब मर्जी हम तब किसी मॉड्यूल को चेंज कर सकते हैं। तो ये सारी फ्लेक्सिबिलिटी मिल जाएगी किसकी हेल्प से, हमें spring की हेल्प से, spring mvc में भी। तो हमें बहुत बढ़िया फायदा ही तो होगा भाई। ये सब चीज आपको servlet में नहीं मिलती थी, servlet में बहुत ज्यादा टाइट कपलिंग होती थी, आप जहां मर्जी वहां ऑब्जेक्ट्स को बना देते थे। बट यहाँ पे ऑब्जेक्ट्स आप बनाओगे नहीं, मोस्ट ऑफ द ऑब्जेक्ट्स क्या होंगे, आपका spring कंटेनर, spring आपको प्रोवाइड कर देगा, आईओसी कंटेनर आपका प्रोवाइड कर देगा। सो आपके प्रोजेक्ट में जो प्रोजेक्ट आप spring mvc की हेल्प से बनाओगे वो प्रोजेक्ट आपका लूजली कपल्ड होगा। लूजली कपल्ड का मतलब लूज कपलिंग रहेगी, ज्यादा कपलिंग नहीं रहेगी, क्योंकि मोस्ट ऑफ चीजें spring फ्रेमवर्क हैंडल करेगा इसके अंदर। सो, यहाँ पे तीन चीजें देखिए क्यों यूज करना है, क्योंकि spring mvc सेपरेट कर देता है मॉडल व्यू कंट्रोलर को, पावरफुल कॉन्फ़िगरेशन है इसकी, और साथ ही साथ में हम लोग spring कोर की फंक्शनैलिटी को प्रोवाइड करेंगे, जिससे हमारा ये जो एप्लीकेशन बन के तैयार होगा वो फ्लेक्सिबल होगा, स्केलेबल होगा, और भी बहुत सारी चीजें होंगी, जैसे लूजली कपल्ड होगा क्योंकि हम लोग आईओसी कंटेनर यूज करेंगे या spring कोर के फीचर्स को यूज करेंगे। नेक्स्ट, अब क्योंकि एक बार सबसे दिक्कत क्या थी spring में, कॉन्फ़िगरेशन। तो एक बार अगर आपने मेहनत कर लिया, कॉन्फ़िगरेशन कर लिया, तो आपका जो प्रोग्राम होगा या आपका जो एप्लीकेशन होगा वो बहुत जल्दी डेवलप होगा। बस एक बार कॉन्फ़िगरेशन की दिक्कत है, एक बार कॉन्फ़िगरेशन हो गया तो आपका प्रोग्राम बहुत आसानी से डेवलप होगा। इसीलिए हम इसको बोलेंगे ये फैसिलिटेट करता है रैपिड एप्लीकेशन डेवलपमेंट। तो इसकी हेल्प से हम लोग जल्दी एप्लीकेशन को डेवलप कर सकते हैं। कॉन्फ़िगर कर, कॉन्फ़िगर करने की बस देरी है, फटाफट फटाफट कंट्रोलर के साथ व्यू बनेगा, व्यू के साथ कंट्रोलर बनेगा, ठीक है। चलिए अब देखिए last point, Spring MVC is flexible, easy to test and much features. तो spring mvc क्या है, एक फ्लेक्सिबल है। फ्लेक्सिबल का मतलब spring mvc के साथ आप jsp use कर सकते हो। अगर आपको jsp नहीं पसंद आ रहा है, आपको नहीं समझ में आ रहा है, jsp को हटा के वेलोसिटी फ्रेमवर्क यूज कर सकते हो। That means कोई फिक्स नहीं है व्यू के लिए, आप मर्जी jsp use करो, मर्जी वेलोसिटी यूज करो। That means mvc थोड़ा सा फ्लेक्सिबल है, आप चेंज कर सकते हो अपनी चॉइसेस को।
अपनी चीज़ों को चेंज कर सकते हो, jsp को हटा के वेलोसिटी यूज कर सकते हो, वेलोसिटी नहीं समझ में आ रहा तो jsp यूज कर सकते हो, या ऐसे करके बहुत सारे आप व्यू के लिए फ्रेमवर्क्स यूज कर सकते हो। स्प्रिंग के साथ आप ORM use कर सकते हो, स्प्रिंग के साथ और भी मॉड्यूल्स को यूज कर सकते हो, स्प्रिंग के spring MVC के साथ स्प्रिंग के बाकी मॉड्यूल्स को भी आप यहाँ पे यूज कर सकते हो एज एज जैसे आपकी रिक्वायरमेंट होगी। सो I think कुछ मैंने पॉइंट्स आपको ये भी समझा दिए कि क्यों spring MVC यूज करना चाहिए। जैसे कि मैं एक बार कंक्लूड कर देता हूं, spring MVC क्या करता है, हमारे सेपरेट कर देता है कंसर्न को, मॉडल भी कंट्रोल अलग अलग हो जाएंगे तो हमें समझने में आसानी होगी, काम करने में इजी होगा। पावरफुल कॉन्फ़िगरेशन है क्योंकि हम लोग स्प्रिंग का ये भी सब फ्रेमवर्क है तो कॉन्फ़िगरेशन स्प्रिंग करने स्प्रिंग का ही हम लोग यूज करेंगे तो हमें XML मिलेगा, अनोटेशन मिलेगा, java बेस्ड कॉन्फ़िगरेशन मिलेगा। क्योंकि ये सब फ्रेमवर्क है तो हम लोग आईओसी कंटेनर वगैरह के भी फीचर्स यूज करेंगे तो हमारा एप्लीकेशन क्या होगा, लूजली कपल्ड होगा, रैपिड एप्लीकेशन डेवलपमेंट हो पाएगा, जल्दी से एप्लीकेशंस डेवलप कर पाएंगे एज कंपेयर टू servlet वगैरह, jsp वगैरह। servlet jsp में काफी दिक्कत होती थी और ये फ्लेक्सिबल है, अगर आपको मॉड्यूल्स चेंज करने हैं so you can change the modules, technologies भी आप चेंज कर सकते हो, जैसे jsp नहीं पसंद तो आप यूज कर सकते हो वेलोसिटी, और टेस्ट भी आसान है, मच फीचर्स और भी ऐसा करके बहुत सारे फीचर्स हैं। जो सबसे इंपॉर्टेंट वाले फीचर्स हैं वो मैंने यहाँ पे आपको लिख के दिए हैं, इनको आपको आना आना चाहिए। चलो अब मैं बार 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 मैं बात कर रहा हूं कि भैया स्प्रिंग क्या करता है, spring MVC क्या करता है, मॉडल व्यू कंट्रोलर वाला पार्ट मुझे प्रोवाइड करता है। So what is model view controller, तो मॉडल व्यू कंट्रोलर क्या होता है, ये सारी चीजें हम क्या करेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। तो हम यहाँ पे थोड़ा सा एग्जाम्पल लेंगे, जैसे आपको दिख रहा है। एग्जाम्पल लेने के बाद हम चीजें आपको समझाएंगे कि मॉडल व्यू पैटर्न क्या होता है। तो ये सारी चीजें हम लोग नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे, इस वीडियो में इतना रखते हैं। हम लोग लाएंगे MVC समझेंगे, क्योंकि हमें पता है spring MVC किसे फॉलो करता है, मॉडल व्यू कंट्रोलर को फॉलो करता है। इस वीडियो में इतना रखते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, बढ़िया लगी होगी, मस्त लगी होगी, तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, थम्स अप दे दीजिए मुझे, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए, इससे बाकी लोग भी spring MVC को अच्छे से समझ पाए। मैं आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।